बहुत बहुत स्वागता है पंजाब दी सियासत दे उपर केंद्रित साढ़े इस खास परोग्राम देविच जिस दे विच सी स्यासी खबरा दे उपर परताल कर देयां सब तो पहला इस परोग्राम दे विच गाल करांगे आज दी नवजोस सिंग सिद्धू दे बठेंड़ा फेरी थे, कड़े कड़े आगू उते पहुंचे, कड़े कड़े मुद्या ते विचार चर्चा हो इस बावत गाल करांगे। त्थे नाल दीनाल गाल करांगे नवजोμο सिंग सिद्धू एककी तरीक पनजाब दे, राजप सिंग बिटू ने एक खास चिठी लिखी है परतानमंतरी नरिंदर मोद्दीनों उस चिठी देवेचे की मांग रखी है इस बारे भी गालबात करांगे पंजाब भी सियासतना संबंदित हो बहुत सारी खबराने जिनाते गालबात करांगे सीनर पत्रकार सुरिंदे डला जी म मुलाकात कीती आज केड़े केड़े मुद्दे सान जड़े बठिंडा दोरे देवेचे संबोधित कीते गए ते नर दिनार एककी तरीक नू राजपाल दिनार मुलाकात किस मंतव नू लेके रखी गई देखो नवजो सिंग से दू लगातार सरगरम ने सिर्फ नवजो सिं दो आज वी बहुत सारे उन्हादे साथी उन्हादे नाल सी बठेंडा गए उते उमीदवार सी कांगरस दे हर्विंदर लादी उन्हाने चोन लड़ी सी और नहीं जित सके उन्हाने एक मीटिंग दा प्रमांदर किता सी जी देवेचे वाक वाक थामातों कांगरस दे कीता सी ओ वादे तों बहुत जादा जन्रल काटगरी दे लोग खुश नहीं हैं कई तरह दे मुद्धे ने बिजली संकट पंजाब गहरा रहे है होने तो काट लग रहे ने फिर जेड़ा बिजली नवजोर सिंग सिद्धू होना ने भी आज जो ते गल चकी कि जेड़ी ब पाफ होनी है एक को जलाईतों सरकारी भी सपश्ट कर दे कि यह पैसा छे हजार करोड़े करीब है दा इंतिजाम सरकार ने कित्थों करना है कि किसे हो रूप दे विच टैक्स दा बोज पाया जाना है लोक ना थे यहां सरकार कोड़े कोई नीती है कि आसी इस जरीए ने बिजली दियां सरकारी कंपणियां ने एक काटेच ने इना दा वित्ती संकट बहुत वाद रहे हैं पंजाब कोड़ा जिड़ा किसे समें तीक दिन दा सरप्लास प्यासी हुन के दे कोड़ा कुझक दिना दा रह गया और जिनी तेजी नल पंजाब जो बिजली दे काट ल कई किसान केंदे ने कि प्रती हेक्टेर उना दा उत्पादन कटे है एदे ते चर्चा कीती गई कि जदो एना जादा खेती दा उत्पादन कटे है ते साड़ी मजूदा सरकार कोड़े ववस्था की है किसाना नो मुआफ़जे दी क्योंकि अर्विंद केजरिवाल केंदे इसी कि पंजा हजार प्रती हेक्टेर दा मुआफ़जा आमादमी पार्टी दंदीया डिली ची सब तो जादा ते पंजाब चुई असी हो ही लागू करांगे उना अगर पंजा हजार प्रती हेक्टेर है एक हेक्टेर दे वेच टाईदे क्रीब किला जमीन आउदीया एकर जमीन हो दीया है सो तुसी अंदाजा लाओ चार किना कटे होगा इदे ते रानीती तियार कीती गई कि किमें पंजाब दी सरकार तो मंग करना है किसाना दी ओवाज सरकार तक पुझे और नफजोज सिंग सिद्धू पिछले कई दिना तो यह मंग कर रही सी जिस तो बाद पगवा अन्तमान ते किसाना दी मीटिंग भी होई है हाँ पक्खी हों गारा दता है पगवा अन्तमान होना ने उदा स्वागत करना बन दा है पगवा अन्तमान ने किया सी मुआफ़ा जरूर दवांगे किसाना नो पर ओधी जानकारी लेनी कदों शुरू करू सरकार गरद जाओरियां कदों होनगी हैं मुआफजा किन्ना दता जाना है कि पंजा हजार हेक्टियर जड़ा वादा कीता सी आम आदमी पार्टी ने कि पंजा हजार हेक्टियर दे साब देना मुआफजा होनगी जे दास परसेंट खराब होया या वी परसेंट या ती पंजा परसेंट भ पखों जिदे पच्ची ती दे क्रीब X MLA कई चेयर्मैन कई साब का चेयर्मैन कई होर जड़े वाकवाक ओदेदार आम वलंटियर समाज सेवा नाल जुड़े लोग एंजियो नाल जुड़े लोग ओ थे कठे होए सी हर्विंदर लाडी होना ने प्रोग्राम रख्या सी सद् और ये नवजोज सिंग्ग उस प्रोग्राम दा सद्दा वी चनवतियां दे उते चर्शा करन लिया लग पाग दास वारा दिन पहला तै होया सी सो इस करगे मीटिंग जिडिए हैiceless नविद connection सिद्रे प्रेस कांफेंस वी कीती जीते चोना ने कई लेगawatt की हो एंस सरकार त थे नजर नहीं आया जी डला साब राजा वडिंग दे एक ब्यान नो लेके मीडिया दे वेचे चर्चा बनी होई है ओ कहने जे कोई कांगरस दा सीनियर आगू मीटिंग पार्टी नो मजबूत करन दे ले करता है ता ओ ठीक है पर जे कोई पैरलर सिस्टम बनावन दी गाल करत देखो ये बड़ा चंगा ब्यान दता है राजा वडिंग होना ने जेडे नवे-नवे कांगरस दे प्रदान बनेने में नू लगदा है कि होन जरूर राजा वडिंग इस पासे त्यान देंगे कि देखो चरंजीत चन्नी नो कांगरस ने मुखमंत्री दा चेरा बनाया सी त कांगरस दे कैंडिडेट दे खिलाफ में नू लगदा राजा वडिंग दे लिए बहुत वड़ी चुनाती रहोगी एदे ते कम करना फिर राणा गुर्जीत ने जेडे कांगरस दे एक MLA ने उनना दा बेटा भी पार्टी दे कैंडिडेट दे खिलाफ कांगरस दे देने फिर राजा वडिंग देगे ये भी बहुत वड़ा मसला होगा कि केवल टिलों नू पार्टी चो काड़ दता गया जदकी केवल टिलों ने ता ना अजाद कागज परे सी ना उनना ने कांगरस पार्टी दे प्रती किसे गतिविदी चहसा लिया सी किते कोई होर कारंत जञा नि सि कुझि जना नो वोटे टिगट घटि केवल टिलों टे लों दे खलाफ पवन बांसल होना सी और पवन बांसल होना वरसा नू सारह नू पतह कि कुछ दिन पहला ईडी हो ईडी ने edgy अग्ए भी पवन बांसल होनी जाका अ ऑा इने क्योंकि एक एक अख़वार नेशनल हेराल्ड उदा कोई मामला सी ओ उस अखवार दे मामले दे विच एडी दे सामने जाके आए ने पवन बांसल ते पवन बांसल दे पोतनों ही केवल टेलों दी टिकट काटके ब्रनालेच टिकट दती गई सी किते एक कोई सबांधता नहीं जोड़दा कि केवल टेलों पिचे दे वी केवल टेलों विरोध करदा सी कि पवन बांसल दे पोतनूं टिकट नहीं मिलनी चाहिए दी एक बहुत वड़डी जणाती होगीो राजा वड़इंग देली जिनाती ही चनाती हाने पिछे जे सुटीत मान होना ने एक बहुत वड़डा ब्यान देता सी कि रा उनने किया कि पार्टी दे पैरलर लाइन जे कोई पार्टी दे बराबर कोई इस तरह दी ववस्था खड़ी करने कोशिश जे कोई आगो करदा था उदे खिलाब कारवाई करांगे देखो एक व्रस्थता दा सनी पेनी राजा वडिए गिंग, कांटर्स पार्टी ही विश्था की है, कांटर्स पार्टी किमें कम कर दिये है कुए मैंनु तो ाज तक नहीं समझ आया कांटर्स पार्टी था। देखो पार्टी जन्ता पार्टी है बहुत और्गनाइजड पार्टी है आम आदमी पार्टी है बहुत और्गनाइजड पार्टी है अकाली दल है श्रोमनी अकाली दल ओवी और्गनाइजड पार्टी है अकाली दल दे वेच वी लगातार तै हुंदे ने केड़े समागम होन हमें आदमी पार्टि देया कमेटिएं वह समये शमय वेत्थ करण सूरे सबूस्तित क्यों कोई इंदाज़ानी राजा बड़िंग कहे रहे निया अगर कोई पैरलल ववस्था किस रूप इस ब्रवाशित करना पाना है कि mã वस्था उस वस्था दे पैर्लेल अगर कोई वस्था वन दा आ जी वह पहला दसनी पहने की कांग्रस दी ववस्था की इना धे कि जदो पिछली वारी नवजोज शिंग सिदू प्रदान सी नवजोज सिंग्टम ने जदो आवदेदार बनाये ते ओ, इलान ले नहीं गये पर सी ओ इलाने ही नी गए कें दे हाई कमांड को ले फैसला होंदा है नाम उपर गए ने उपरों तै होंगे चलोए गलना चाल दिया रही है फिर नवजोज सिंग से दू ओ प्रदान सी जी दे इस्तिहार जारी नी होए वीडियो इस्तिहार कांग्रस पार्टी दा मुखमंतरी द पर में नूए लगदा है जिग्रीश जी राजा वडिंग हजे बहुत जेड़े ने नवजोज सिंग से दूदे मकाबले उमर चो छोटे ने और राजा वडिंग ठीक है पार्टी ने प्रदान बनाए ने पर मेरा ही मनना है कि कांग्रस पार्टी पार्टी नहीं पता होंद भी जेपीच भी है कांग्रस में नूए ववस्था पता नी आपने को ले पका प्रदान है नी बीबी सोनिया गांधी टैंपरेरी प्रदान ने और बने अी किसे तो थे प्रदान एक वरी कैया भी दता सी आक के राहूल गांधी ने वी तुसी नौन गांधी प्रदान बना नौन गांधी प्रदान नी बनेया तो रहूर गांधी फैसले कर देने जीते ही ने वाजचकती सी सवाल चकते सी चरणजीत चनीनू मुखमंतरी दा चेरा रहूल गांधी अनाउंस करे आए यह किस कपेस्टीज कर के आए रहूल गांधी ता पार्टी दे प्रदानी नी ओता एक MP ने सो इसकर के कांग्रस दी डिड़ी ववस्थ है में लगदा कि यो राजावडिंग नू पूरी दुनिया नू दसनी पहनी वी कांग्रस दी आववस्थ है कांग्रस इस ववस्थाच काम कर दिया है हजे तक तक ये वी नहीं पता कि राजावडिंग होना दा कार्ज काल कांग्रस ने किनी देरदा कीता है हो सकता है कांग्रस दे सवे दान चे गला होन पर जेडी होना दी प्रदानगी दी चिठी जारी होई सी उदे चिलिखियानी सी होया कि राजावडिंग जी तो अड़ा कार्ज काल कदो तो कदो ता करोगा सो इस겨 के कांगर्स नियां ववस्ता मानी मनू जावा समझ नीयीग कीज नीय। कांगरस दी रिपोर्टिंग नी कीती, पर हां क्योंकि एक वड़ी पार्टी है, जेज जी इजादी चिपूमिका दा कीती, कांगरस ने इस करके कांगरस दी, कांगरस दा, पता सानु सारे हनूँ है कांगरस बारे, उन जितो तक सवाल कही पत्रकार कार देने, वी की आज वी प्रेसिंदे प्रेस कांफिंश पत्र कर रहा ने सवाल गी तुसी नहीं किस me kita कर रहे हुं उकिन डूरी मैं कॉंघ्रस दा वलंटीर कोज़े चा कोई चनौतिय तुसी राजा वढग संग नू नफ जोंग सब्सक्राइब पर मैं बतार पत्रकारी के गल कहना चाहूंगा जिगदीश जी नवजोज सिंग से दू दी मुद्यांते जिस जिस तरह दी पकड है नवजोज सिंग से दू किसे पार्टी होवे ना होवे किसे ओदे ते होवे ना होवे नवजोज सिंग से दू दी लोकां दे वेच जिस तरह दी पहचान है उना दी पकड़ है ओधी बदालत ओए ना मुद्याते संगा रशकार देने और में नू लग दा कि उन्हों दा काफला डे बाई डे वड़ा हो रहे हैं जी देना कांग्रस पार्टी नू भी में नू लग दा खुश हो ना मौक है राजा वडिंग होना नू पाई राजवाना नू रहा ना कीता जावे क्योंकि उन्हा दी रहाई दिनार पंजाब दे विच आमन कनून ते ववस्था दी जड़ी स्थिती है उखराब हो सकती है कि मैं देख दियू इस चेखें तो अड़ा पहला एक सवाल सी हो दा जवाब रह गया सी मैं वह भी नाल पंजाब दे मान जो गवर्नर ने होना तो टाइम मंगया सी नवजो सिंग से दूने मिलना दा कि उन्हान वीरवार ग्यारा वज़े दा समा मिले आ है अशुनी सेखडी और नफ्तेज चीमा में नू लग दा है कि इना दे नाम भी हो दो जदो टाइम मंगया गया सी ते पंजाब दे बर्निंग इशूज नो लेके राज पंजाब दे राजपाल नो जाके मिलनगे और उन्हान नो एक मांग पत्तर है जड़ा वी संपन गे हुन जड़ा तो अड़ा हुन सवाल है देखो शरोमनी अकाली दल दे परदाने सुखवीर सिंग बादल उन्हान ने चि गलवी करती सी उस तो बाद दिली दे वेच संटेंस रिव्यू कमेटी दी मीटिंग भी पिछे जे हुई पर हजे तक प्रफैसर पुलर दी रहाई ते कोई फैसला नी होया जेड़े सिख कह दी ने जेड़े पची पची वीवी पची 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 2727 साल जेला चला चुके न जिनननों वीवी साल तक पिरोल नी मिले आकर दी उननने बार ली दुनिया नी देखी जदों साधिया सुप्रीम कोटा ने मनुखी अधकारांदा उदारन दे के हवाला दे के उनननों उमर कैच उननन यहां फांसियां बदली आई ते होन सरकारां ने उननना दी रहाई दी ते रहाई जरूर होनी चाहिए दिया देखो मैं एक कुद आरंद हुगा प्रिंका गांदी रजीव गांदी नूँ जेड़ा जेड़े शिहीद करन वाले जेड़े लोक सी उन्हा दे विच्चों एक औरत नूँ मिल के आई सी प्रिंका गांदी और प्रिंका गांदी ने विच्चों क्या सी कि अगर इन्हा समा इन्हा जेल हो गया इन्हा समा इन्हा ने कैद काट ली ते जो होया उन्हा समया दे वेच उन्हा हलाता दे वेच जो होया उ कदी भी वापस नहीं आ सकता तो उन्हा ने वी एक तरीके नाल इस सेमती देज़ती सी एक तरीक के नाल की अगर उणानों रिहा किता जांदा ते उणानों कोई इतराज आली गल नहीं हो नी बाकि ये अदालतां दे फैसले ने विजे अदालत उणान्व बरीवी कर दी है ते असी नहीं इतराज कर सकते क्योंकि अदालतां दे फैसले ने, सुप्रीम कोर दे फैसले ने, मनुख्य अदकारां दी वकालत कर दे हुए, पिंका गांदी ने, सौफ्ट कॉर्णर है जड़ा, उस औरत दे खिलाफ दखाया सी, जड़ी, रजीव गांदी आले मामले दे विच, उस वक्त जेल दे विच सी होन अजेहे हलातां दे विच जड़े पंजाब नाल जुड़े हुए, इस सिख कह दी है, इना दे प्रती वी इस तरी के लिपा आवना है, कि इना ने इना इना समा जेलांच काट लिया, ते होन इना नू अगर रहा कर दता जावे, उद इना ना ता लायांड ओर दा कोई, प्राबलम खड़ी होनी है, समस्या खड़ी होनी है, ते हो दे ना लिक सनेहा जाओगा, कि अदालतां निर्पक इंसाफ कर दिया ने, साड़े मलक दिया और कर दिया भी ने, पर सरकारां भी उस तो बाद निर्पक फैसले करें, हाँ, रवनीत बिट्टू क्योंकि उना दे दादा जी ब्यांत सिंग ना जुड़िया मामला सी, जी दे विच बलवांत सिंग राजवान है, ओच ब्यांत सिंग और 17 लोग होर सी, जेड़े इस दुनिया तो चले गए सी, इस करके रवनीत बिट्टू दिया पावनावानू भी समझा जा सकता है, क्योंकि उना दे प्र बाकी उन सरकार जो फैसला करूगी जिक्दीश जी उस तो बाद ही बाकी गल किती जा सकती। तो सियासत गरम होंदी हों निजर आ रही है, क्यों पहला तक हले है, कि पंजाब दिया चोड़ा तो पहला आहम आदमी पार्टी दे लीडर कहें दे सी, पंजाब जो बिजली मुफ्त होते हैं, उन जेनल कटागरी नो तो मुफ्त नहीं है, छेसो तो वद जी दी वी यूनि कर रहे हैं, मेंबरंडम दे रहे हैं, वाट्सेप ते आपने ओं मंग पत्र बना के पेज रहे हैं, हुन सुशील गुप्ता जेड़े उत्थुन दी राजसाबा मेंबर ने, उन अदा ये ब्यान है, हुन ये अपने आप दे वेच्च हर्याने दे लोका ली ता खुशी आली जेतना होना ने अर्विन केजरी वाला और पगवंतमान दी सेम ती नाल दता है, ते जेही सूरच जे हर्याने चाम आदमी पार्टी दी सरकार बन जान दी है, दिखो जे हर्याने चाम आदमी पार्टी दी सरकार है, पंजाब चाम आदमी पार्टी दी सरकार है, फेरता है हर पंजाब दे मुखमंतरी पगवंतमान तो भी सवाल पुछना चाहिए अर्विंद केदरीवाल तो भी सवाल पुछना चाहिए अर्विंद केदरीवाल तो भी सवाल पुछना चाहिए असी बतौर पत्रकार पगवंतमान तो भी सवाल पुछना चाहिए असी बतौर पत्रकार और फिर सुशील गुपता अपना जोमर जी उते कहने गलता हुन पगवनतमान ने किया असी पंजाबदा पानी नहीं जान देना फिर टाकल खत्म है क्योंगी पगवनतमान मुखमंतरी ने पनजाबदी असी मुखमंतरी ना खड़े हैं जी जी डला सब समापती बाद दें आजी तुसी आज दे प्रमुख बहुत ही एहम स्यासी मुद्धियां दे अपने विचार रखे दर्शका तो भी जाज़त लेने आजी तो अड़ा बहुत बहुत आनुवाद बहुत आनुवाद दें जी